Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहां पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें बच्चों। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे शिप्रा मैम की ज़बानी, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। बहुत सारे लोग एनसीईआरटी में ये घचर पचर डायग्राम देखकर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड होंगे, बहुत ज़्यादा टेंस्ड होंगे कि हाय रब्बा ear कैसे पढ़ेंगे अपन, इस ear को पढ़ने से तो अच्छा है कि चौथे फ्लोर से छलांग मार दें, सीधा जीवन ही खत्म हो जाए। बहुत सारे लोग इस थॉट तक पहुंच गए होंगे। और मैं आपको एक रियलिस्टिक चीज़ बताऊं कि मैं भी जब पढ़ती थी ना तो ear मुझे बहुत ही डिफ़िकल्ट लगता था। बाद में ear को पढ़ने और पढ़ाने के तरीके सीखते सीखते मैं आपके लिए कितना आसान तरीका लेके आई हूँ कि आपको इसकी एक एक लाइन, एक एक शब्द, एक एक अक्षर समझ में आएगा। ठीक है, सो ear क्या है ये आपको भी पता है। ठीक है, ear जो है एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो हियरिंग के काम आता है। Ear जो एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था कि बैलेंस एंड इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के काम आता है। ठीक है, जैसे अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और ब्रेक लगता है तो आपकी बॉडी ऐसे से ऐसे हो जाती है ना, तो आप लोगों ने पढ़ा है ना कि उसमें काम किसका होता है, आपकी ear और सेरिबेलम का होता है। जैसे कि अगर आप मान लीजिए कि अगर आप बिस्तर पे लेट रहे हैं तो आपका जो ear होता है धीरे, आप ऐसे थोड़ी होता कि गए और बिस्तर पे सीधे पलट गए और मुंडा उंडा फूट गया, ऐसा तो नहीं होता। अपन धीरे धीरे करके लेटते हैं, ऐसे ऐसे धीरे धीरे लेटते हैं, तो ये जो जो बैलेंस का काम हो रहा है पॉस्चर का, वो आपकी बॉडी में ear और सेरिबेलम का काम होता है। सो बेसिकली ear के दो बेसिक भले ही बोल रही हूँ, पर ये काम जो है बच्चों ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क होते हैं। Ear जो है वो बैलेंस एंड इक्विलिब्रियम के साथ साथ हियरिंग का काम करता है। तो जो भी चुन्नू मुन्नू बेटा लल्ला मुन्ना ताक दिना दिन धा सुनाई दे रहा है वो ear की वजह से ही होता है। आज की कहानी जो मैं आपको सुनाऊंगी बहुत ही मज़ेदार कहानी है, इसमें से बहुत सारी चीज़ें आप ऑलरेडी आपको पता है, पर मैं आपको बताऊं कि आपको सबसे अधिक प्रॉब्लम किस हिस्से में जाती है ear के। आपको सबसे अधिक प्रॉब्लम इस हिस्से में जाती है ear के। ये हिस्सा आपको कभी भी समझ में नहीं आता कि भाई साहब ये हो क्या रहा है, हमको कुछ समझ में क्यों नहीं आता। बिल्कुल भी टेंशन लेने की बात नहीं है, आज मैं आपको सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दूंगी। ठीक है, सो हमको ये समझ में आ गया कि ear जो होता है ये मैमल्स का कैरेक्टर होता है। हर मैमल में ear एक कैरेक्टर है, ear जो है पाया जाना हर मैमल का लक्षण है। ठीक है, ear जो है बेसिकली इसके तीन हिस्से होते हैं। मैं यहीं पर हिस्सा आपको लेबल करके दिखा देती हूँ जिससे आपको मजा आ जाए थोड़ा सा। ठीक है, अगर आप बात करें सबसे पहले we have three parts of the ear बच्चों, मेरे ख्याल से ये कहानी आपको पता भी होगी। ये वाला जो पूरा हिस्सा, इतना पूरा जो हिस्सा है, इसे हम कहते हैं एक्सटर्नल ear. ठीक है, ध्यान से देखो किस पार्ट को हम कह रहे हैं एक्सटर्नल ear, इस पार्ट को हम कहते हैं external ear from the pinna up to this. ठीक है, उसके बाद ये वाला जो हिस्सा दिख रहा है, ये वाला जो हिस्सा दिख रहा है, ये वाला पूरा हिस्सा, इसे हम कहते हैं बच्चों middle ear, एम ई लिख दे रही हूँ। और यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा हिस्सा is the internal ear. आई बात समझ में? So how many parts of the ear we have? We have three parts of the ear, external ear, middle ear and internal ear. Done हो गई इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है अभी, ठीक है। आइए अब बात शुरू हो ही गई है तो दूर तलक जाएगी। सो बेसिकली ear के how many हिस्सा वी हैव बच्चों? सबसे पहले वी हैव एक्सटर्नल ear, ठीक है। इसमें क्या क्या हम लोग पढ़ेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले वी हैव एक्सटर्नल ear मेरे बच्चों, उसके बाद वी हैव middle ear, उसके बाद वी हैव middle ear, ठीक है। middle ear के बाद what we have, we have internal ear. आई बात समझ में? So basically we have three हिस्सा of ear, external, middle and internal ear. अब मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि आपको लर्न कौन-कौन से पार्ट करने हैं। मैं लिख देती हूँ, मैं एक्सप्लेन अभी नहीं करूंगी, ठीक है। पहले हम एक, हालांकि I am not so good in the making of diagram of ear, but I am trying to, ठीक है। मैं ट्राई करूंगी कि मैं आपको बना बना के समझाऊं, हालांकि मैं बहुत अच्छी अच्छी इमेजेस भी लेके आई हूँ, ठीक है। एक्सटर्नल ear में आपको क्या क्या पढ़ना है? एक्सटर्नल ear में आपको पढ़ना है ear pinna, ठीक है। फिर आपको पढ़ना है एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस, ठीक है। फिर आप क्या पढ़ेंगे? फिर आप पढ़ेंगे एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस, ठीक है। उसके बाद आप थर्ड चीज पढ़ेंगे टिम्पैनम, ठीक है। क्या पढ़ेंगे मेरे बच्चों? टिम्पैनम। ये अजीबो गरीब चीज क्या है जो अभी तक हमने दसवीं कक्षा तक नहीं सुनी। मे बी आपने फिजिक्स में सुनी भी होगी, क्योंकि फिजिक्स में जब ear डिफेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं या ear पढ़ाया जाता है, ear पढ़ाया जाता है कि फिजिक्स में मुझे तो याद नहीं है, बट टेंथ में ear के बारे में सुना तो होगा आप लोगों ने। तो ये सारी सारी चीज़ें जो है आप शायद शायद आपने कभी सुनी होगी, और अगर नहीं सुनी होगी तो टेंशन नहीं लेना है अपने को। चलो मेरे बच्चों, middle ear में आपको कुछ नहीं पढ़ना है। middle ear में आपको पढ़नी है तीन bones which is called as miss bone, ठीक है। बड़ी ही मिस करती है किसी की आवाज को सुनने के लिए, ठीक है। तो ये मिस बोन है, इसके मेलियस, इंकस, स्टेपिस इनके नाम है, ठीक है। अ, लिख ही देती हूँ, मेलियस, ठीक है, इंकस एंड स्टेपिस, ठीक है। ओके, स्टेपिस पस लिख दिया मैंने, स्टेपिस। ये तीन बोन्स हैं जिनके बारे में हमको पढ़ना है। नाउ मेरे बच्चों, third is the internal ear. Internal ear में आपको पढ़ना है बोनी लैबिरिंथ के बारे में। इंटरनल ear में आपको पढ़ना है बोनी लैबिरिंथ के बारे में। इंटरनल ear में आपको पढ़ना है मेम्ब्रेनस लैबिरिंथ के बारे में।
मेम्ब्रेनस लैब्रिंथ के बारे में, और आप पढ़ेंगे इंटरनल ear में cochlea के बारे में। अब मैडम ये ये ताक धिना धिन धा क्या बोले जा रही हो, इससे अच्छा तो हम जो है तो इससे ज़्यादा पसंद तो हमें अम, कौन सा जो एक्टर अर्जुन कपूर की एक्टिंग लगती है, है ना। ये क्या बोल दिया आपने? देखो बेटा, ये यहाँ तक की चीज़ें आपने कभी ना कभी सुनी होगी। मैं बताऊं, यहाँ तक कि ये वाली चीज़ें ना कहीं ना कहीं आपको सुनी होगी। जो अजीब और गरीब चीज़ है ना वो है ये तीनों। ये क्या है, ये क्या है? बोनी लैब्रिंथ, मेम्ब्रेनस लैब्रिंथ, cochlea, ये सब क्या है, ये आज की कहानी में हम लोग सीखेंगे। इसके लिए हम शुरू करते हैं एक छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा मुन्ना सा डायग्राम बना लें, बोलो बना लेते हैं, चलो आ जाओ। देखो बेटा, ये है आपका ear, ठीक है। क्या ear बनाया मैंने, चलो कोई बात नहीं, ठीक है बना देती हूँ मैं, ठीक है। आ, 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 आ। टिकी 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 टिकी, चलो ये हो गया आपका ear, ठीक है। ये क्या बना दिया मैंने, देखो बेटा मैं ना जो जो बनाते जा रही हूँ उसकी उसकी लेबलिंग करते जा रही हूँ। ये जो चीज़ है ना, ब्लैक से लेबल कर देती हूँ, इसे हम कहते हैं ear pinna, ठीक है, ear pinna कहते हैं इसे हम, ठीक है। Ear pinna is the characteristic feature of the mammals. किसका है? Characteristic feature of the mammals. हम कोई भी चीज जो है सुनते हैं तो सुनना का, सुनने का जो काम है वो है इंटरनल ear का। अगर मैं फ्रंट पेज लगाऊं तो आपको दिखाऊंगी, जो सुनने का काम है वो ये वाला पार्ट कर रहा है, याद रखिएगा। पर जब भी हम कोई चीज सुनते हैं तो साउंड बाहर से अंदर की ओर आ रहा होता है, तो साउंड कलेक्शन का काम किसका होता है ये आपको पता होना चाहिए। साउंड कलेक्शन का काम होता है ear pinna का। आई बात समझ में? Ear pinna साउंड को कलेक्ट करने का काम करता है। आ गई बात समझ में? इसीलिए जब हमको कोई चीज बोलते हैं तो बोलते हैं शिप्रा शिप्रा, तो मैं बोलती हूँ क्या क्या बोला? इसका मतलब ये कि अगर मैं ऐसा हाथ लगा लूंगी मेरे बच्चों तो मैं ear pinna को क्या कर लूंगी, बड़ा, ताकि मैं ज्यादा से ज्यादा चीजों को सुन सकूं, ठीक है। अच्छा, ear pinna जो है इसके अंदर कुछ मसल्स होती हैं, समझो बात को। Ear pinna के अंदर होती हैं कुछ मसल्स, पर ये मसल्स ह्यूमन बीइंग में वेस्टिजियल होती हैं। ह्यूमन बीइंग में ये मसल का कोई काम नहीं है, ठीक है। ये मसल जो होती हैं ये बेसिकली ear pinna को मूव कराने के लिए मानी जाती है, ठीक है। अब ये वेस्टिजियल क्यों है? क्योंकि हमको इसकी जरूरत नहीं, क्योंकि हमारा हेड जो है वो प्रॉपरली डेवलप। यहाँ से कोई बोलेगा शिप्रा तो मैं बोलूंगी हाँ बोलो, यहाँ से कोई बोलेगा शिप्रा तो बोलूंगी बोलूंगी हाँ बोलो, यहाँ से कोई बोलेगा शिप्रा तो बोलूंगी हाँ, और अगर मुझे ज्यादा तेज सुनाई नहीं दे रहा तो मैं बोलूंगी हाँ बोलो बोलो, क्या बोल रहे हो तुम, ठीक है। तो हमें ear पिन्नास को मूव करने की जरूरत नहीं है। पर अगर आप लोगों ने गाय भैंसों को देखा होगा तो उनके ear pinna ऐसे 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 हिलते रहते, देखा कि नहीं देखा आपने? तो उनके जो ear पिन्नास रहते हैं ना वो ऐसे ऐसे मूव करते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके जो ear pinna की मसल्स होती हैं वो एक्टिव होती हैं। आ गई बात समझ में? और वो अपने ear pinna को जहां से भी साउंड आ रहा होता है उसे कलेक्ट करने का काम करती हैं।
बहुत सारे ऐसे होते हैं ऑर्गेनिज्म जिनमें ear pinna होता नहीं, जैसे वेल हो गया, सील हो गया, ठीक है, बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनमें ear pinna नहीं होता, ठीक है। तो ये मैमल्स हैं, okay. So ear pinna is responsible for the sound collection, जिसका जितना बड़ा ear pinna होगा उसका उतना ज़्यादा साउंड आएगा, ठीक है। उसके बाद मेरे बच्चों, उसके बाद यहाँ, उसके बाद ये जो स्ट्रक्चर है, it will open into a canal, it will open into the canal, it is like that only, ठीक है। ये जो ear pinna है ये एक कैनाल में खुलता है, ठीक है। अब यहाँ से मैं थोड़ा पतला पेन सेलेक्ट करूंगी, ओके। इसे मैं क्या कहती हूँ, इसे मैं ear कैनाल भी कह सकती हूँ, या इसे मैं कहती हूँ एक्सटर्नल ऑडिटरी, एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स, ठीक है। 2.5 सेंटीमीटर के आसपास इसका लेंथ होता है, ठीक है। मैमल्स जो होते, क्या नाम है, जो रेप्टाइल्स वगैरह होते हैं उनके में ear कैनाल बहुत ही ज़्यादा लेस डेवलप होता है, ठीक है। तो जो भी साउंड, जैसे कि मान लो, ध्यान समझो, यहाँ से जो भी साउंड आप लेके आ रहे हो, यहाँ से जो भी साउंड आप लेकर आ रहे हो वो कहाँ आएगा मेरे बच्चों, सबसे पहले वो आएगा आपके ear pinna में, और वो साउंड फिर ear कैनाल या एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर से हो, होगा, ठीक है। अब देखो छोटा होता जा रहा है। जब हम बड़ी जगह पर साउंड को कलेक्ट करते हैं और फिर उसे छोटी जगह से गुजारते हैं तो उसका एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, थोड़ा सा बढ़ जाता है। जैसे मान लो कि इतना बड़ा गेट है तो वहां से निकलने में आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगी, पर अगर आप क्या करोगे, अगर आप किसी छोटे दरवाजे से निकल रहे हो तो आपको कंप्रेस करके अपने आप को निकलना पड़ेगा। तो जब आप चीज़ों को कंप्रेस करोगे तो आपका एम्पलीट्यूड जो होगा, जो फोर्स होगा, जो दबाव आप बनाओगे दरवाजे के ऊपर, गेट के ऊपर, वो बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा, ठीक है। अब ये हुआ एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स, जहां से आपका साउंड ट्रेवल करता हुआ जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान से समझेंगे, ध्यान समझना, यहाँ पर एक, किस कलर से बनाऊं यार, let me make this with a dark green colour, okay. यहाँ पर एक ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो कि येलो इलास्टिन कार्टिलेज से बनी होती है। खैर इसके बारे में भी मैं बताऊंगी। यहाँ पर जो भी साउंड है वो यहाँ पर इस मेम्ब्रेन से टकराएगा। इस मेम्ब्रेन को मैं क्या कहती हूँ, औ औ औ, इस मेम्ब्रेन को मेरे बच्चों टिम्पैनम कहती हूँ। क्या कहती हूँ, टिम्पैनम। टिम्पैनम का दूसरा नाम ear ड्रम भी होता है, समझ गए, कान का पर्दा, ठीक है, कान का पर्दा। हम लोग क्या करते हैं, ध्यान समझना, जब हम लोग, अच्छा इतनी बात क्लियर हो गई आपको। सो ये हुआ आपका एक्सटर्नल ear. तो आपने देखा कि एक्सटर्नल ear में हमको कितने पार्ट पढ़ने हैं, तीन, pinna, external auditory meatus and tympanum.
अब आगे बात करते हैं, तो तीन पार्ट को आपको लोकेशन समझ में आ गई कि तीनों पार्ट की लोकेशन क्या है, ठीक है। ear pinna कहाँ पर है नंबर वन, फिर आपका एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस का नंबर टू एंड टिम्पैनम कहाँ है। टिम्पैनम को हम ear ड्रम भी कहते हैं, ठीक है। अब जब भी आप कान को साफ करते होंगे, ध्यान से समझिएगा, जब भी आप लोग कान को साफ करते होंगे तो आपके कान में बड़ी सी वैक्सी वैक्सी टाइप की कुछ वो रहती हैं, कुछ सब्सटेंस यहाँ वहाँ जमा रहता है। वो क्या होता है, कभी सोचा आपने? आपके ear में ना होती हैं, थोड़ा सा लाइट कलर हो गया, आपके ear पर होती हैं, कौन सा लूँ यार, हम्म, हम्म, हम्म। ओके, आपके ear पर होती हैं मॉडिफाइड सीबेशियस ग्लैंड, ऐसे बना दूं मैं, ठीक है, इट इज लाइक दैट, ऐसा पर्पल कलर का बना देती हूँ, हालांकि सब जगह बनाने की जरूरत नहीं है पर बना के दिखा देती हूँ, ठीक है। आपके ear पर होती हैं sebaceous gland, these are not truly sebaceous gland. Sebaceous gland जो होती हैं बेसिकली वो ऑयल का सिक्रीशन करती हैं। These are the modified sebaceous gland. लिख, लिख दूं, लेबल कर दूं इसको मैं। इन्हें हम क्या कहते हैं मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, क्या कहते हैं इन्हें हम? इन्हें हम कहते हैं मॉडिफाइड सीबेशियस ग्लैंड कहते हैं इसको, आप ठीक है याद रखना। मॉडिफाइड सीबेशियस ग्लैंड है, सीबेशियस क्या निकालती है? ऑयल निकालती है, वैक्स निकालती है। तो ये, हालांकि sebaceous gland is meant for the secretion of oil in the body, जो भी ऑयली त्वचा होती है, क्योंकि हमारी त्वचा में सीबेशियस ग्लैंड होती हैं, तो ear में भी कुछ ग्लैंड होती हैं which is exactly not sebaceous gland, क्योंकि वो तेल नहीं निकालती, पर these are the modified sebaceous gland जो कि तेल का ही एक डेरिवेटिव वैक्स निकालती है, ठीक है, फैटी है तेल भी। तो यहाँ पर जो मॉडिफाइड सीबेशियस ग्लैंड है उनको हम कहते हैं सिरुमिनस ग्लैंड। मेरे बच्चों क्या कहते हैं इसे हम? सिरुमिनस ग्लैंड। समझ गए आप क्या बोला मैंने? आपके ear में होती हैं सिरुमिनस ग्लैंड। ये सिरुमिनस ग्लैंड एक वैक्स निकालती हैं, इस वैक्स को हम कहते हैं सिरुमीन। इस वैक्स को मेरे बच्चों हम क्या कहते हैं? सिरुमीन। समझ में आ गई बात कि आपके ear में वैक्स को निकालने वाली ग्लैंड्स होती हैं जो कि सिरुमीन नाम का वैक्स निकालती हैं। वैक्स आपके कान के लिए अच्छा होता है। वैक्स किसी भी, अच्छा आपको पता है कि उसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास कुछ हेयर्स भी होते हैं, समझ में आई बात? आपके कान में क्या होते हैं? हेयर्स भी होते हैं। तो ये जो वैक्स और हेयर्स होते हैं, कितना गंदा लिख दिया पर ठीक है, ये जो वैक्स और हेयर्स होते हैं बेसिकली इनका काम क्या है? वैक्स और हेयर का काम होता है कोई भी डस्ट पार्टिकल जो बाहर से अंदर की ओर आ रहा है उसे ट्रैप कर लो, ठीक है, ताकि किसी भी प्रकार की कोई गंदगी आगे की ओर ना जाए।
ठीक है, आई बात समझ में। साथ ही साथ हम लोग बहुत वैक्स को साफ करते हैं, पर डॉक्टर बोलता है कि कभी भी हमको वैक्स जो है वो हाथों से साफ़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम हाथों से साफ़ करेंगे तो इन्फेक्शन होने के चांसेस है। डिपेंड करता है कि हम किससे कर रहे हैं। कुछ लोगों को देखा है मैंने कि ली अब पहने और घबर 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 जो है तो आ, खोदना शुरू कर दिया, वो माचिस की कढ़ाई ली थी खोदना शुरू कर दी, ईयरबड भी लिए तो सैनिटाइज नहीं किए। और दूसरी बात यह है कि जब भी हम कान को साफ़ करते हैं तो हम अपना ईयर वैक्स और अंदर की ओर ढकेल रहे होते हैं, और ये ईयर वैक्स आपके टिम्पैनम ईयर ड्रम में जो है जमता जाता है, जमता जाता है। और आप इतना दूर तक माचिस डाल के ले भी आओगे, हो सकता है ड्रम को प्रेस कर दिया तो फट गया पर्दा ही। तो यहाँ तक आप माचिस की कढ़ाई को ले आके साफ नहीं करते हो जनरली, इसलिए कचरा जो है प्रेस कर दिया आपने, साफ कर करके यहाँ पहुँच गया। सफाई नहीं होती तो आपको सुनने में या आपको सुनाई कम देने लगता है। समझ में आई बात? इसलिए डॉक्टर के पास जाते हैं फिर कान की सफाई कराने। ठीक, टिम्पैनम को हम जो है क्या कहते हैं, ईयर ड्रम कहते हैं। जो भी साउंड आ रहा है वो ईयर ड्रम से टकराएगा। ठीक है, जैसे मान लो कि ये मेरे कान का ईयर ड्रम है, ठीक है, this is my ear drum. अब वहां से जो भी साउंड आ रहा है वो ईयर ड्रम पर टकराया, ईयर ड्रम टकराया, टन, ईयर ड्रम पर टकराया कि नहीं टकराया। ठीक है, अब ईयर ड्रम जो होता है वो ऐसा नहीं, जैसे मान लो ये कड़क है इसलिए जब ये टकराया टकराया तो क्या हुई, आवाज आई। पर अगर मान लो मेरे पास at that time I don't have anything like कपड़ा लाइक, पर अगर मान लो इस टी शर्ट पर टकराता तो कोई आवाज आती नहीं, क्योंकि टी शर्ट कपड़े की और लूज है। तो ये जो टिम्पैनम या ईयर ड्रम होता है ना बच्चों, ये ऑलवेज स्ट्रेच्ड पोजीशन में रहता है। स्ट्रेच मतलब कड़क रहता है। तो जब साउंड इस पर टकराता है तो वाइब्रेशंस होती हैं। ठीक है, अब जो भी साउंड इस पर आया, कल यहाँ पर आ गया, तो बेसिकली एक्सटर्नल ear पे ear pinna का काम क्या है, साउंड कलेक्शन। ठीक है, आ गई बात समझ में। और साउंड कलेक्ट करके वो किसको देता है, टिम्पैनम को देता है। टिम्पैनम स्ट्रेच्ड पोजीशन की, स्ट्रेच्ड पोजीशन में है। पर आप लोगों ने ये नहीं पूछा, ये नहीं जाना कि ये स्ट्रेच्ड पोजीशन में कैसे, ना तो यहाँ कुछ अटैच है, यहाँ पर भी आप कुछ नहीं बना रही हो, तो कहीं ना कहीं या इधर या इधर कोई ना कोई ऐसा स्ट्रक्चर होगा जो इसे स्ट्रेच रखवाने में मदद कर रहा है। आइए, इसके लिए मुझे थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। अच्छा, एक और चीज बता दूं मैं, जो आपका ear है, देखिए ये जो पूरा ear है, मैं पूरा क्लियर कर देती हूँ। अगर आप देखो तो आपका पूरा ear जो है वो टेम्पोरल बोन के अंदर होता है। समझ में आई बात? ear जो है, जो आपको सिर्फ बाहर दिख रहा है, ये ear नहीं है, ear का मेन पार्ट तो अंदर है। तो ear का मेन पार्ट जो अंदर है वो किस बोन में है, टेम्पोरल बोन में। This is the temporal bone. ठीक है, तो ear का जो भी संरचना है वो आपके कान के मतलब हड्डी के अंदर है। अब हड्डी के अंदर भैया कुछ आपके अंदर ऐसे धसाव होने चाहिए। देखो यहाँ पे दिख रहे हैं ना आपको, हेयर्स दिख रहे हैं, ये वैक्स दिख रहा है, ये देखो ये वैक्स दिख रहा है, this is the wax, this is the hair. ठीक है, अब आपका साउंड आया, ये है आपका देखो tympanum, this is the tympanum, यहाँ पे होता है टिम्पैनम। ठीक है, ये स्ट्रेच पोजीशन में होता है। अब आप देख रहे हो कि पूरा जो स-, ए, अ, ear का स्ट्रक्चर है वो एक बोन के अंदर है, ठीक है, और बोन जो है वो छोटी-छोटी बोन के अंदर कैविटी बनी है, ठीक है। ऐसा थोड़ी स्ट्रेट बोन होता है तो ये सारे स्ट्रक्चर जिनको ऐसा रहना वो कैसे रह पाते, तो बे-, बोन में क्या है बच्चों, छोटी-छोटी कैविटी बनी हुई है जिसके अंदर, ध्यान समझना, बोन में छोटी-छोटी कैविटीज बनी हुई हैं, रास्ता बना हुआ है ताकि ear के हर पार्ट को हम एकोमोडेट कर पाएं। फिर से सुनो, आपका ear एक्सटर्नल ear pinna को छोड़ दे, बाकी सारा ear जो है टेम्पोरल बोन के अंदर है, पर बो-, ear के हर स्ट्रक्चर को बोन के अंदर रखने के लिए बोन के अंदर वैसा हमें, अ, आकार प्रकार बनाना पड़ेगा, तभी तो ये सारे स्ट्रक्चर रह पाएंगे। तो टेम्पोरल बोन के अंदर, ये टिम्पैनम आप समझ गए ना, मैं टिम्पैनम को रब कर रही हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे अभी वो बनाना है। टिम्पैनम ऐसा लिख देती हूँ, टिम्प लिख देती हूँ, ठीक। अब ये टिम्पैनम हमेशा स्ट्रेच्ड पोजीशन में रहता है, हाँ मैम ये तो हम लोग समझ गए। अब ये जो टिम्पैनम है ना बच्चों, टिंग, ये जो टिम्पैनम है, ध्यान समझो, ये जो टिम्पैनम है ये किस वजह से स्ट्रेच्ड है, हमें ये समझना जरूरी है। इस टिम्पैनम से जुड़ी हुई है तीन हड्डियां। अभी मैं और भी बहुत सारी चीजें बताऊंगी, बहुत मजा आएगा अभी इसमें, ठीक है, ठीक है। क्यों आप जब, अ, कान ब्लॉक हो जाता है तो आप ऐसे कर दो करते हैं ना, क्यों करते हैं अभी इसके बारे में बात करेंगे। तो tympanum is always in the stretch position due to the presence of three bones. पर ये जो पूरी स्ट्रक्चर है ये किसके अंदर है, ये ध्यान से समझें। ये पूरा स्ट्रक्चर जो है ये कौन से बोन के अंदर पाया जा रहा है, ये पूरा structure is found into the temporal bone, ठीक है। ये कौन सी बोन है मेरे बच्चों, this is the temporal bone, okay. अब इस टेम्पोरल बोन के अंदर ध्यान से समझो, इस टेम्पोरल बोन के अंदर एक कैविटी है, ठीक है। इस टेम्पोरल बोन के अंदर एक कैविटी है और इस कैविटी के अंदर तीन बोन्स हैं। समझी गई क्या बोला मैंने? सिर्फ बोन के बाहर आपको ear pinna दिख रहा है, पूरा स्ट्रक्चर तो अंदर है। बोन के अंदर, अ, आई ear के अंदर बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं, इसलिए टेम्पोरल बोन को कुछ रास्ते बनाने पड़ते हैं। जैसे कि ये पूरा स्ट्रक्चर आया और एक कैविटी बन गई ताकि हम तीन बोन्स को जो ear की मेन बोन्स हैं उन्हें हम एकोमोडेट कर सकें, ठीक है। अब बनाते हैं आगे, ठीक है। पिंक कलर लेती हूँ ना, पिंक कलर बहुत दिनों से नहीं लिया। अब ये तीनों बोन्स जो हैं, ध्यान समझना, ये तीनों बोन्स जो हैं, ये देखो पहली बोन बनाई, टिंग, ठीक, देखो ध्यान से, पहली बोन बना रही हूं मैं ये, ठीक है, ध्यान से समझना। पहली बोन थोड़ी बड़ी बना दी मैंने, इतनी बड़ी नहीं चाहिए पहली। अरे यार देखो ear के डायग्राम में ना यही मुझे प्रॉब्लम रहती है, थोड़ा हैमर शेप का इसे बनाना है, बट वो चलो फिर से कोशिश करती हूँ, बन गया, ठीक है। तो पहली बोन जो है वो है ये, ठीक है। अब दूसरी बोन दूसरे कलर से बनाते हैं हम लोग, चलो दूसरी बोन इज दिस, ठीक है, दूसरी बोन इज दिस. ठीक है, तीसरी बोन हम बनाएँगे किस कलर से? रेड कलर से। ठीक, थोड़ा सा इसको ऐसा बना लेती हूँ मैं, थोड़ा सा, ओ शिट, थोड़ा सा इसको पर ऐसा। Okay, it is okay, now it is good. ठीक, तीसरी बोन जो हम बना रहे हैं वो देखो, ध्यान से समझना, it is like that. Okay, ये है तीन बोन्स ऑफ योर ear. ठीक है, कलर कर लें इसको, कोई टेंशन तो नहीं है, कलर करना बहुत ज़रूरी है। ठीक, सबसे पहले लेट मी कलर दिस, थोड़ा अच्छे से कर देती हूँ, नहीं तो फिर मेरे बच्चों को समझ नहीं आएगा शेप क्या है। टिंग टिंग टिंग, अरे यार, ओके, दिख रहा है सबको? ओफो, चलो ठीक है, समझ गए ना, ये शेप है बोन्स के। ओके, पर यार मुझे कलर करना पसंद है तो थोड़ा कर देती हूँ, थोड़ा रहने देती हूँ, है ना। ये बन गए, बन गए, बन गए, बन गए। आओ, तो basically what we have, we have three types of bones in the middle ear. Label कर लें इसको पहले। अगर आपको याद होगा तो यहाँ पर हम middle ear में तीन बोन्स पढ़ने वाले हैं, मेलियस, इंकस और स्टेपिस। ठीक है, आइए बनाते हैं। तो ये हो गई पहली बोन, दिस इज द पहली बोन। ठीक है, हम middle ear की बात कर रहे हैं। हम ये पूरा एक्सटर्नल ear मैंने खत्म कर दिया। एक्सटर्नल ear के मतलब एक्सटर्नल ear का भी कुछ और चीज़ें भी बताऊँगी मैं आपको। दिस इज एक्सटर्नल ear, इसमें क्या क्या होता है, ear pinna, ear pin sound wave को कलेक्ट करता है। और इसके बाद एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स 2.5 सेंटीमीटर की होती है, साउंड को अंदर लाने का काम करती है। और इसका last part is the tympanum या टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, या इसी को हम ear ड्रम भी कहते हैं, कान का पर्दा। साउंड इस पर टकराता है और ये हमेशा स्ट्रेच पोजीशन पे रहती है। एक्सटर्नल ear में हेयर और सेरुमिनस ग्लैंड होते हैं जो कि इन्फेक्शन को अंदर आने से बचाते हैं। ठीक है, आइए, तो तीन तीन हमारे पास क्या है, बोन्स। ठीक है, we have three types of bones in the middle ear. Number one is the malleus. ठीक है, थोड़ा साफ लिखूँगी मैं, नहीं तो मेरे बच्चे मैडम प्लीज आप साफ लिखा करो थोड़ा सा। Number one is the malleus. ठीक है, number one bone is the malleus. दूसरी बोन जो है वो है इंकस, और तीसरी बोन जो है वो है स्टेपिस। ठीक है, वो है स्टेपिस। अब ये जो आपका जो स्टेपिस है, ठीक है, ये जो आपको स्टेपिस दिखाई दे रहा है, ये कनेक्टेड होता है इंटरनल ear से। अभी हमारा ये है आपका इंटरनल ear, अगर आप देख रहे हो, this is the internal ear. ठीक है, तो अभी ये हमारा मैटर ऑफ कंसर्न नहीं है। स्टेपिस का पोजीशन ऐसा है तो मैं ऐसे ही बना देती हूँ, बट लेट इट बी। ठीक है, आइए अब देखो स्टेपिस मुझे थोड़ा उल्टा बनाना पड़ेगा। टिंग टिंग टिंग, अरे यार ये शेप ही नहीं बन पा रहा है, चलो कोई बात नहीं, बन गया, ये बन गया स्टेपिस, ठीक। अब ये जो स्टेपिस है ये किससे जुड़ा हुआ है, इंटरनल ear से। अभी हमारा matter of concern internal ear नहीं है, इसलिए मैं इंटरनल ear के बारे में अभी बात नहीं कर रही हूँ, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आ सकता है इंटरनल ear कैसे बना दूं, इंटरनल ear देखो ध्यान से क्या बोल रही हूँ मैं, ये आप अब अच्छा यहाँ पर देखो आप कैसा बोल रही है, ये इंटरनल ear ऐसा जुड़ा हुआ है। इंटरनल ear कुछ अजीब गरीब संरचना है, मैं बनाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। मेरे बच्चों के लिए इंटरनल ear बना रही हूँ मैं, ठीक। वन टू थ्री, ठीक ठीक। इंटरनल ear ऐसा कुछ एलियन सा स्ट्रक्चर होता है, अभी हम उसको सेपरेटली बात करेंगे, ठीक है। तो स्टेपिस किससे कनेक्टेड होती है ये देखो, stapes is connected with the internal ear, ठीक है। स्टेपिस इज रैबिट बन गए, तो खैर अभी हमको इसके बारे में बात नहीं करनी है। Stapes is connected with the internal ear. अब नीट में कैसा सवाल आ सकता है, पहला सवाल बताइए कि एक्सटर्नल ear का पार्ट कौन कौन सा है, तो आपको बताना होगा ear pinna, external auditory meatus, ear canal और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। ये एक्सटर्नल ear के पार्ट है। middle ear में क्या पार्ट है, middle ear में we have three types of bones, malleus, incus और स्टेपिस, ठीक है, मेलियस, इंकस और स्टेपिस, ठीक है। अब इंटरनल ear के बारे में हम अभी बात करेंगे। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए कि टिम्पैनम किससे जुड़ा हुआ होता है, तो टिम्पैनम मेलियस से जुड़ा हुआ होता है। इंटरनल ear किससे जुड़ा हुआ होता है, स्टेपिस से। स्टेपिस आपके शरीर की स्मॉलेस्ट बोन है, स्टेपिस हमारे शरीर की स्मॉलेस्ट बोन होती है। इवन स्टेपिस में पाए जाने वाली स्टेपिडियस मसल, ध्यान समझो, इवन स्टेपिस में पाए जाने वाली स्टेपिडियस मसल ये हमारे शरीर की सबसे स्मॉल मसल भी होती है। समझ गए आप बात? तो स्टेपिस से जुड़ा होता है इंटरनल ear. डन हो गई इतनी बात। अब ध्यान से समझो जो मैं बताना चाह रही हूँ। देखो अब इनके क्वेश्चंस जो है वो आ सकते हैं कैसे, देखो ये मेलियस, इंकस और स्टेपिस जो है ना बच्चों, इनके शेप हैं और इस इनके शेप पर क्वेश्चन आ सकता है। मेलियस का जो शेप होता है वो होता है हैमर शेप, ठीक है। अगर आप ये स्ट्रक्चर देखो तो देखो हैमर है ना, ऐसा ऐसा हथौड़ा मार रहा है ना, देखो, ठीक, ओके। उसके बाद जो इंकस होता है, ध्यान समझना, इंकस जो होता है इसका जो शेप होता है वो होता है एनविल शेप। एनविल क्या होता है अभी आपको दिखाती हूँ। आपने देखा होगा कि मोची जो होता है वो एक स्पेशल स्ट्रक्चर के ऊपर रख कर अपना जो है काटना पीटना जो भी उसको काम करना होता है वो करता है। और दूस-, तीसरी होती है स्टेपिस। स्टेपिस जो होती है इसका शेप होता है स्टिरप।
स्टिरप, ठीक है, ध्यान से देखते जाना। स्टेपिस का शेप होता है स्टिरप। स्टिरप क्या होता है वो ध्यान से, ध्यान से देखो। इन तीनों के शेप दिखा दूं मैं आप लोगों को कैसे होते हैं एग्जैक्टली, हैमर कैसा दिखेगा, और मैं लेके आई हूँ शेप आप लोगों को दिखाती हूँ, स्लाइड्स पे भी मत जाइए क्योंकि अभी ये देखो, देखो हैमर तो आप जानते हो, ठीक, दिस इज द हैमर, ठीक है, ऐसा होता है एक साइड ऊपर से चौड़ा पीछे से पतला, ये होता है एनविल, जूता इस पर रख के वो सारे काम करता है। और ये होता है स्टिरप। स्टिरप जो घोड़े के दोनों साइड पर होता है ना, पैर डाल के अपन दौड़ना शुरू करते हैं। तो ये आपके तीनों बोन्स के शेप होते हैं और ये शेप आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अभी तक इस कहानी में किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, डन हो गया, इसके स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आओ अब आगे की बात देखते हैं कि हम लोगों ने शेप देख लिया। अब देखो basically what is the work of these bones मेरे बच्चों, इनका काम क्या होता है? इन बोन्स का काम होता है एम्प्लीफिकेशन ऑफ साउंड। इन बोन्स का क्या काम होता है? एम्पली, ओहो, एम्प्लीफिकेशन ऑफ साउंड, ठीक है। इन बोन्स का काम है एम्प्लीफिकेशन ऑफ साउंड। क्या करना है इनको? साउंड को एम्पलीफाई करना है। कैसे करना है वो देखो। साउंड एक्सटर्नल ear से अंदर आया, ठीक है, टिम्पैनम से टकराया, ठीक है, ear ड्रम से टकराया। अब ear ड्रम किससे टक, जुड़ा हुआ है? ये जुड़ा हुआ है मेलियस बोन से, जो कि हैमर शेप की होती है, ठीक है। तो जैसे ही साउंड आया टिम्पैनम से टकराया। अब वो टिम्पैनम किससे जुड़ी हुई है? हैमर शेप की बोन से जुड़ी हुई है। अब ये हैमर कैसे मारते हैं अपन? ठीक है, तो जैसे ही आया, ठीक, जैसे ही साउंड आया धड़क, ठीक, किसने दिया, उसने किसको वाइब्रेट किया? सबसे पहले मेलियस को। मेलियस ने एक हथौड़ा मारा, ठीक ठीक ठीक, हथौड़ा मारा। किसको मारा हथौड़ा? इंकस को। अब इंकस कैसे है? ऐसा, तो जैसे हथौड़ा पड़ेगा इंकस वाइब्रेट होगा ऐसे, ठीक है। तो ऊपर से हथौड़ा मारा आपने ऐसे ऐसे, इंकस वाइब्रेट हुआ ऐसे ऐसे, और इंकस के वाइब्रेट होने से, ऐसे वाइब्रेट होने से आप देखो कि ऐसे ऐसे कौन वाइब्रेट हो रहा है? आपका stirrup, which is the, which is what, stapes. अब स्टेपिस किससे जुड़ा हुआ है? इंटरनल ear से। अब देखो प्रोग्रेसिवली मुझे ये थोड़ा छोटा बनाना चाहिए था, जो कि मैं बना देती हूँ, ठीक है। देखो ये रेड वाली बोन को, जो आपकी वो है स्टेपिस है, इसको मैं थोड़ा छोटा बना देती हूँ ताकि आपको और समझ में आए, ठीक है। प्रोग्रेसिवली हमारी जो बोन है, नहीं भी है तो मानो, प्रोग्रेसिवली सबसे बड़ी बोन होती है मेलियस, फिर होती है इंकस और फिर होती है स्टेपिस। तो middle ear की तीनों हड्डियों में सबसे जो छोटी हड्डी होती है वो होती है इंकस। जब आपके पास साउंड आया यहाँ पर, ठीक है, ध्यान से देखो आप, आपको ये पता होना चाहिए कि साउंड का एम्पलीफिकेशन जितनी छोटी चीज़ हो, जब साउंड बहुत सारा साउंड वेव जब एक छोटी चीज़ से टकराता है तो एम्पलीफिकेशन ज़्यादा होता है, ठीक है। तो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन बड़ी है, उससे छोटा हैमर है, ठीक है, हैमर के बाद आपका एनविल है और एनविल के बाद स्टिरप है, मेलियस इंकस स्टेपिस। जब छोटी चीज़ से साउंड टकराएगा, ठीक है, किसको मारा धक्का? स्टेपिस को। स्टेपिस को जब बहुत सारा साउंड धक्का मारता है तो स्टेपिस में एम्पलीफिकेशन बहुत ज़्यादा होता है। इस पूरे एम्पलीफाइड साउंड को हम क्या, कहाँ पर भेज देते हैं? इंटरनल ear में। और इंटरनल ear पे हियरिंग का मेन साउंड प्रोडक्शन जो हियरिंग होती है वो मेन इंटरनल ear की वजह से ही होती है। So what is the work of external ear? External ear का वर्क होता है मेरे बच्चों साउंड का कलेक्शन करना। मिडिल ear का वर्क क्या होता है? साउंड का एम्पलीफिकेशन करना और साउंड का प्रोडक्शन करना, मतलब आवाज़ जो आपको सुनाई देती है, हियरिंग जो होती है वो किसकी वजह से होती है? इंटरनल ear की वजह से होती है। समझ में आई बात? धधक, ठीक ठीक है, सबसे बड़ी से छोटी होती जा रही बोन ताकि साउंड को ज़्यादा से ज़्यादा एम्पलीफाई कर सके, क्योंकि साउंड वेव्स बहुत ज़्यादा हैं, जितनी ज़्यादा छोटी चीज़ से टकराएगा उसका एम्पलीफिकेशन उतना ज़्यादा होगा। ये फिजिक्स है बच्चों, नॉर्मल फिजिक्स है, ठीक है। ये बात आपको क्लियर हो गई है, इसमें कोई परेशानी कोई दिक्कत तो नहीं। अब आगे और बात करते हैं। देखो ये वाली जो बोन है, किस कलर से बनाऊं, मिडिल ear जो है, ध्यान से समझना, मिडिल ear जो है, ठीक है, मिडिल ear, ये नहीं विजिबल नहीं होगा कलर, ठीक, मिडिल ear एक ट्यूब से कनेक्टेड होता है। Middle ear, middle ear is connected with a tube, this tube is called as, ठीक, मिडिल ear एक ट्यूब से कनेक्टेड होता है किससे? To pharynx. Middle ear pharynx से कनेक्टेड होता है, ठीक है। फेरिंग्स क्या है बताइए? बकल कैविटी के पीछे का हिस्सा होता है। फेरिंग्स जो होता है it is a common passage for food and air, ठीक है। फेरिंग्स के आगे से ट्रैकिया निकलता है, फेरिंग्स के पीछे से आपका <coughs> क्या निकलता है, फूड पाइप निकलता है। तो यहाँ से एयर भी पास होती है, फूड भी पास होता है, पढ़ रखा है हम लोगों ने। तो आपका जो यहाँ पर एक ट्यूब कनेक्टेड होती है मिडिल ear से, and the name of the tube मेरे बच्चों, use name of the tube is called as Eustachian, use लिख दिया, यूस्टेकियन ट्यूब, यूस्टेकियन ट्यूब। समझ गए आप मेरी बात को? क्या बोला मैंने? मैंने ये बोला कि मिडिल ear से एक ट्यूब बाहर आती है, ये ट्यूब फेरिंग से कनेक्टेड होती है, ठीक है। अब क्या ज़रूरत है फेरिंग से कनेक्ट होने की, वो मैं अब आपको समझा रही हूँ, ठीक है। देखो, हमेशा जब भी हमें साउंड को प्रोड्यूस करना है तो एक्सटर्नल ear और मिडिल ear में साउंड का, जब भी हमें एम्पलीफिकेशन वगैरह करना है तो दोनों में साउंड डिफरेंस नहीं होना चाहिए। जो जितना वेव साउंड वेव यहाँ है उतना ही साउंड वेव यहाँ होना चाहिए, तभी साउंड प्रोडक्शन होगा। अब इसे तो कोई एक्सटर्नल ear को कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ है, तो साउंड तो आता रहेगा, वेव वेव साउंड वेव तो आती रहेंगी।
प्रॉब्लम किसको है? इसको है। सपोज दैट अगर मान लो कि यहाँ पर साउंड प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाए, ठीक है, यहाँ पर क्या हो, साउंड प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाए, अगर साउंड प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा तो ये मूव ही नहीं कर पाएँगे। समझ में आ रही है बात? ये मूव ही नहीं कर पाएँगे। या यहाँ पर साउंड प्रेशर ज़्यादा हो जाए तो फिर यहाँ ज़रूरत ही नहीं है अंदर आने की। समझ में आई बात? तो हमेशा प्रेशर जो है वो इक्वल होना चाहिए, तभी हम साउंड प्रोडक्शन या हियरिंग का प्रोडक्शन कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर यहाँ पर ज़्यादा हो गया, ज़्यादा साउंड वेव ले आए तो फिर अंदर बाहर जाने, इधर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, जाएगा ही नहीं साउंड अंदर, तब प्रेशर इधर जाएगी नहीं पाएगा। तो यहाँ पर ध्यान समझो, दोनों के बीच में प्रेशर ज़्यादा इक्वल होना चाहिए। अगर मान लो यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा हो गया, यहाँ पर प्रेशर, इस जगह पे प्रेशर ज़्यादा हो गया, अगर इस जगह पे प्रेशर ज़्यादा हो गया तो बाहर से साउंड अंदर नहीं आएगा, इस जगह पर ज़्यादा हो गया तो ही अंदर नहीं आएगा, तो बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो होता क्या है कि अगर यहाँ पर साउंड प्रेशर ज़्यादा हो गया है, ठीक है, तो हम एक्स्ट्रा प्रेशर को यहाँ से ट्रैवल कराते हैं, ठीक है, ट्रैवल कराते हैं और फेरिंग्स के माध्यम से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा कान पानी वानी, जब हम लोग किसी ऐसी जगह पे जाते हैं, कई बार हमारा कान बंद हो जाता है, तो वी आर डूइंग लाइक ओ ऐसे करते कि नहीं करते, तो क्या कर रहे हैं हम, एक्स्ट्रा प्रेशर को फेरिंग्स और माउथ के माध्यम से बाहर निकाल रहे हैं। तो आपको समझ में आया कि कभी भी किसी चैम्बर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए, नहीं तो साउंड जो आपकी ये जो बोन्स हैं ये सब जो है वाइब्रेट नहीं होंगी, और अगर वाइब्रेट नहीं होंगी तो जो वाइब्रेशन है वो इंटरनल ear तक जाएगा नहीं, इंटरनल ear नहीं जाएगा तो साउंड प्रोडक्शन नहीं होगा। तो मेनली साउंड प्रोडक्शन का काम कौन करता है, ठीक है, जो आपको सुनाई देता है वो इंटरनल ear की वजह से, इनका काम है एम्प्लीफिकेशन। पर एम्प्लीफिकेशन कब होगा, जब एक्सटर्नल और middle ear के बीच में जो प्रेशर है वो इक्वल रहेगा। अगर middle ear में प्रेशर ज़्यादा हो जाए तो there is a tube which is connected with the middle ear called as Eustachian tube. This Eustachian tube will open into the pharynx. Pharynx is the common passage for the food and air. The extra pressure will came out from your mouth. ठीक है, डन हो गई। अब ये जो यूस्टेकियन ट्यूब है ये बनी किससे है? ये जो यूस्टेकियन ट्यूब है मेरे बच्चों ये बनी किससे है? ये यूस्टेकियन ट्यूब बनी है येलो इलास्टिन, इलास्टिन कार्टिलेज, ठीक है, येलो इलास्टिन कार्टिलेज से बनी हुई है, ठीक है। ये जो यूस्टेकियन ट्यूब है ये येलो इलास्टिन कार्टिलेज से बनी हुई होती है। We have different types of cartilages, yellow elastin, hyaline cartilage, white fibrous cartilage, most abundant hyaline cartilage, most strongest white fibrous cartilage. Yellow elastin cartilage जो है वो कहीं कहीं पर पाया जाता है। येलो इलास्टिन कार्टिलेज स्ट्रेंथ देता है, साथ में थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी भी देता है। ये आपके नोज टिप पे पाया जाता है, ear pinna पे पाया जाता है, जो ट्रैकिया के ऊपर जो ढक्कन होता है एपिग्लॉटिस वहाँ पाया जाता है, और यहाँ पर भी पाया जाता है। डन हो गई इतनी बात, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं, ठीक है। आइए, तो ये हो गया एक्सटर्नल ear, ये हो गया middle ear.
नाउ अब मैं आपको थ्योरी थोड़ी सी पढ़ा दूं, क्योंकि internal ear I am not in the mood कि मैं इसी क्लास में ले लूँ, अदरवाइज फिर मज़ा नहीं आता, सब वो घचपच हो जाता है। चलो यहाँ पर मैं इस डायग्राम में आपको समझाना चाहती हूँ। Look at this very, look at this structure very carefully, it is very fine diagram और ये हमें बार बार इस्तेमाल में आएगा, ठीक है। So this is the ear pinna. Ear pinna collect the sound which goes into the external auditory meatus. External auditory meatus has the air cell and cerumen which trap the dust particle. Now there is a membrane called as there is a membrane called as eardrum. Sound इससे टकराता है, ठीक है, इससे टकराता है, फिर किससे टकराता है, कैसे जुड़ा हुआ देखो, हैमर, ठीक है, हैमर की ये हो गया मारने वाला और ये हो गया जैसे, जैसे ये, ये है ना, ये, ये, ये टिम्पैनम पूरा मान लो, ठीक है। अब ये हैमर जुड़ा हुआ है, हैमर, ये हैमर का सर, हैमर का सर किससे जुड़ा हुआ है आपके, बताइए मुझे, उससे जो आपका मोची वाला, ये देखो मोची का जैसा बनाया हुआ ना, ये देखो ये, ठीक। और ये किससे जुड़ा हुआ है, स्टिरप से। स्टिरप किससे जुड़ी हुई है, इंटरनल ear से, ठीक है। तो धधक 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 धधक, ठीक है, इस तरीके से वाइब्रेशन इंटरनल ear में पहुंचेगा। इंटरनल ear के बारे में भी हम लोग बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। आइए अब हम लोग थोड़ा सा थ्योरी के बारे में बात कर लेते हैं। आ जाओ बच्चों। ओके, सो इसे हम फोनो ईयर्स को हम फोनो रिसेप्टर भी कहते हैं। फोन आता तो किसे सुनते हो, मुंह में लगा लेते हो क्या? नहीं, सुन, बोलने के लिए मुंह में, पर सुनने के लिए तो कान पे लगाना पड़ता है। थ्री पार्ट्स होते हैं, एक्सटर्नल, मिडिल और इंटरनल ear, ठीक है। ओके, एक्सटर्नल ear के दो पार्ट हो गए बच्चों, एक टिम्पैनम इसमें नहीं दिया पर टेंशन नहीं लेना, ठीक है। ओके, वेल डेवलप्ड मैमल्स में बहुत वेल डेवलप्ड होता है, जबकि रेप्टाइल्स वगैरह में बहुत मतलब एक्सटर्नल ear इतना डेवलप नहीं होता। ear pinna, ear कैनाल और एक होता है tympanic membrane. Look at this, ये ear pinna और ये है एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस, ये है पूरी bone which is a temporal bone, ठीक है। आगे देखें हम लोग, आइए ear pinna, fan like feature of the mammals absent in the whale, seal having yellow elastin cartilage, ठीक है। ये बताया एक्चुअली येलो इलास्टिन कार्टिलेज जो होता है, ऐसा नहीं कि बहुत वीक येलो कलर का इलास्टिक है तो बहुत वीक होगा, वीक नहीं होता, ये स्ट्रांग होता है, अच्छा कार्टिलेज है। इवन ये फ्लेक्सिबिलिटी देता है, इवन गाय भैंस बकरियों में तो ये मूवेबल भी होता है, ठीक है। Muscles of ear pinna of the mans are the vestigial, ये अब आपके काम की नहीं है, ठीक है। पहले ज़्यादा शिकार करना होता था, ज़्यादा दूर दूर की सुननी होती थी शिकारों की आवाज़, जितने भी उनके जानवर जिनको मारना होता था तो सुनते थे लोग, अब ज़रूरत नहीं है, अपन को तो सब यूं ही मिल जाता है मार्केट में। Next is the external auditory meatus, ear canal 2.5 centimetre लंबा होता है और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन तक पाया जाता है, ठीक है। It separate ear canal to the middle ear, ठीक है। ये, ये जो कैनाल होती है ये एक्सटर्नल ear middle ear को अलग अलग करती है। The wall of ear canal are found sebaceous gland are called as ceruminous gland, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर बनाया था पर बनाया पूरा, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी ग्लैंड पाई जाती है, modified sebaceous gland which is called as ceruminous gland. Ceruminous gland जो होती हैं वो बेसिकली सिरुमिनस ग्लैंड सिरुमिन निकालती है, इसलिए यहाँ पर बहुत ही कम होंगी, मेनली middle ear में होती है। इसलिए जब भी आप कोई ईयरबड डालते हैं तो यहाँ तक डालना पड़ता है ताकि आप वैक्स को क्लियर कर सके, ठीक है। वैसे डालना नहीं चाहिए, गलत बात ही है। Okay, now secrete cerumen, ceruminous gland, ear wax which moisten the ear drum and protect it, ठीक है। ear ड्रम को प्रोटेक्ट करने का भी काम करती है, मॉइस्ट करती है, ठीक है, ताकि किसी भी प्रकार का कोई इन्फेक्शन, कोई एक्स्ट्रा, जिस कई बार बहुत सारे लोग बहुत तेज कान में बोल देते हैं तो फटे ना पर्दा, ठीक है। तो ये हो गया आपका ear pinna, external auditory meatus, tympanic membrane, this is the external ear, ठीक है। ear ड्रम जो होता है वो हमेशा स्ट्रेच्ड पोजीशन में होता है, क्योंकि उसको खींचे कौन रहता है बताओ मुझे, हैमर शेप की एक bone which is called as malleus. Now middle ear, middle ear consist of tympanic cavity which is filled with the air, ठीक है। आप लोग देखोगे टिम्पैनिक मेम्ब्रेन किससे जुड़ी है, middle ear से, ठीक है। अब middle ear जो है, एक middle ear जो है उसमें तीन बोन्स होती है और तीन बोन जो होती है वो एक कैविटी में होती है which is called as tympanic cavity which is filled with the air. Pressure याद है ना, प्रेशर किसका बैलेंस कर रहे हो, एयर का, तो ऑब्वियसली एयर होगी वहां पे, ठीक है। Middle ear is cavity is connected by the pharyngeal cavity through a canal, ठीक है। This is called as Eustachian duct which is responsible for the sound equilibrium. How it will maintain the sound equilibrium मेरे बच्चों, it will maintain the sound equilibrium by uh, pressing the extra air to the pharynx and this extra air will remove out from your ah, mouth, ठीक है। सो लुक एट दिस मेरे बच्चों, आ जाओ, कहाँ है यूस्टेकियन ट्यूब, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ओके, middle ear से लुक एट दिस, ये middle ear से एक ट्यूब बाहर आ रही है, this is this this this, ठीक है, ओके। और फिर देखो this is the pharyngeal area, और फिर एक्स्ट्रा एयर को हम जो है यहाँ से माउथ से बाहर कर देंगे, ठीक है, समझ गए। ये पोजीशन भी समझा दी मैंने आपको। This is the ear drum, tympanic membrane, इससे middle ear जुड़ी हुई है, ये यूस्टेकियन ट्यूब जुड़ी हुई है, फेरिंग्स में खुल रही है, एक्स्ट्रा एयर को माउथ से बाहर कर सकते हैं। डन है मेरे बच्चों को इतनी बात, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। चलो अब इतनी बात में किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। नाउ अब टिम्पैनिक कैविटी जो होती है वो इंटरनल ear से जुड़ी रहती है दो अपर्चर से, एक होता है राउंड अपर्चर और एक होता है ओवल अपर्चर, ठीक है। और ये जो तीनों तीनों ये दो अपर्चर है ना, इनको जब मैं इंटरनल ear और मैकेनिज्म ऑफ साउंड पढ़ाऊंगी, एक फेनेस्ट्रा रोटेंडस होता है, एक फेनेस्ट्रा ओवेलिस होता है। फेनेस्ट्रा का मतलब छेद होता है, ओवेलिस मतलब ओवल शेप का, रोटेंडस मतलब राउंड, ठीक है। ये अभी आप छोड़ दो, ठीक है। मिडिल ईयर और इंटरनल ear थ्रू द कुछ विंडोज से जुड़े रहते हैं, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। एक्चुअली ये विंडो ऐसा रहता है कि एक से साउंड आता है, दूसरे विंडो को हम बाहर करते हैं, मैं पढ़ाऊंगी उसके बारे में, ठीक है। इंटरनल ear में जब मैं मैकेनिज्म of hearing पढ़ाऊंगी। थ्री ईयर ऑसिकल्स प्रेजेंट होते हैं middle ear में, डन हो गया बच्चों, ठीक है। और ये जो ईयर ऑसिकल्स होते हैं बच्चों, इनके बीच में जॉइंट होता है, समझ में आई बात। जैसे मेलियस और इंकस के बीच में होता है synovial hinge hinge joint, incus और स्टेपिस के बीच होता है ball and socket joint, important है, आ सकता है, ठीक है। तो ये जॉइंट पाया जाता है और इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। Look at this, this is a very clear diagram, ठीक। Uh, मैं ये वाला जो विंडो है ना आपको फेनेस्ट्रा रोटेंडस और फेनेस्ट्रा ओवेलिस, ये दोनों चीज़ें जो हैं मैं आपको पढ़ाऊंगी जब मैं इंटरनल ear पढ़ाऊंगी, तो टेंशन नहीं लेना है आपको।
ओके, डन हो गया। सो middle ear में वी हैव, ये पूरा middle ear चलने दीजिए आप लोग, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, ठीक है। ये पूरा middle ear चल रहा है मेरे बच्चों, ठीक है, ओके, ठीक है, ठीक है। middle ear देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है। ओके, देखो मेलियस, मेलियस जो होता है ये, अ, सबसे बाहर की ओर होती है, तीन बोन रोज में, मिस बोन कहते हैं इसे हम, बड़ी ही मिस करती हैं साउंड के लिए। तो ये सबसे आउटर साइड में होती है, हैमर शेप की होती है, मैलियस और इंकस के बीच में कौन सा जॉइंट है, साइनोवियल हिंज जॉइंट, ठीक है। जॉइंट्स के बारे में मैं पढ़ा चुकी हूँ। आइए लुक एट द शेप, ये तीनों शेप्स दिखा चुकी हूँ मैं, hammer shape, incus, anvil shape. Anvil shape कौन सा था, ये होता है जिसके ऊपर मोची रख के अपने जूतों को मारता है, ठीक कर सके उसको। उसका ऊपर का पार्ट ब्रॉड होता है, ठीक है, और बाहर से ये मैलियस से जुड़ी होती है, अंदर से इंकस, ए, स्टेपिस से जुड़ी होती है, ठीक है। और ये इंकस से ज्वाइन होती है किससे, किससे ज्वाइन होती है, कौन सी इंकस जो है किससे ज्वाइन होती है, स्टेपिस से, by the ball and socket joint. Look at this, ऊपर से चौड़ी पीछे से पतली, ठीक है। Now third is the stapes bone, which is the third and final bone of the middle, middle ear. Malleus is attached to the tympanic membrane है ये, this is not member, this is the membrane, membrane, ठीक है, टेक्निकल एरर, ठीक। And stapes is attached to the oval window by the stirrup of horse, ठीक है। Oval window is the window which is found into the internal ear, and which part of the internal ear attached with the stirrup, ठीक है, it is by the oval window, ठीक है, पढ़ाऊंगी उसके बारे में, ठीक है। It is the smallest bone of the body and even the smallest muscle of the body इसमें जो पाई जाती है। डन, इतनी बात क्लियर हो गई। स्टेपिस जो होती है एक साइड से इंकस से जुड़ी होती है, अदर साइड से वो, अ, जो है जुड़ी होती है आपके मेलियस से। पर आपको पता होना चाहिए विंडोज, ओवल विंडो मैं बता रही हूँ बार बार, ओवल विंडो, और हम लोग, अ, कहते हैं यहाँ पर बना भी होगा I think. Okay, so stapes जो होती है ये देखो, ये विंडो दिख रहा है आपको, ये देखो, ये देखो कौन सा विंडो दिख रहा है, क्या लिखा है यहाँ पे देखो, stapes is connected to incus other side और अदर साइड पे connected to the membrane stretch over the fenestra ovalis. Oval shape का दिख रहा है, जुड़ा होता है, किसका पार्ट होता है ये, इंटरनल ear का, ठीक है। तो ये हमको समझ में आ गया। इवन एक जगह पर ओवेलिस दिया है तो मैं आपको पोजीशन भी दिखा देती हूँ कैसे जुड़ा है। ओके, तो ये देखो इंकस का एक पार्ट ओवल विंडो से जुड़ा हुआ है, वेयर इज ओवल और ओवल विंडो, ये देखो ये ओवल विंडो है, ओवल विंडो से जुड़ा होता है, इसे हम क्या कहते हैं, फेनेस्ट्रा वेस्टिबुलाई कहते हैं, टेंशन नहीं लेना है। और ये इंटरनल ear का पार्ट होता है। तो दो विंडोज होते हैं हमारे पास, एक विंडो जो अभी हमें जानना है वो है ओवल शेप का विंडो जिससे आपकी स्टेपिस जुड़ी हुई होती है। तो जो भी एम्पलीफाई उसने किया है साउंड का वो ओवल विंडो से जाएगा। या मैं ये याद रखना आपको कि कहाँ से जुड़ा हुआ है, ओवल विंडो से जुड़ा हुआ है। इंटरनल ear का पोजीशन याद रखो कि जो आपके middle ear है वो यहाँ पर नहीं जुड़ी हुई है, वो कहाँ जुड़ी हुई है, यहाँ पे जुड़ी हुई है, ये आपको पता होना चाहिए। ये ओवल विंडो पर जुड़ी हुई रहती है आपकी middle ear की स्टेपिस बोन। डन हो गई बच्चों इतनी बात, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। डन हो गया।
सो, बच्चों आज हमने बहुत सारी चीज़ें सीख ली हैं, ठीक ठीक है। हमने ear का यूस्टेकियन ट्यूब सीखा, हमने middle ear सीखा, हमने ये बोन सीखे, हमने बोन के स्ट्रक्चर सीखे, हमने एक्सटर्नल ear का स्ट्रक्चर सीखा, बहुत सारी चीज़ें सीख ली। इन इंटरनल ear थोड़ा सा क्लिष्ट चीज़ है, इसलिए मैं इसको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगी। I hope कि ये कहानी तो अभी तक बहुत ही ईजी बीजी और बहुत ही स्मूथ चली, इसमें कोई कंफ्यूजन आपको होना नहीं चाहिए। सो दिस इज इट. अगर आपको मेरे लेक्चर ढूंढने में कोई भी प्रॉब्लम है बच्चों, you can visit the website. Website ढूंढना बहुत आसान है, गूगल पे magnet brain डॉट कॉम आप लिखिए। जैसे आप लिखेंगे वहाँ पर आप एजुकेशन पे डाके 11th क्लास Biology सेलेक्ट करिए, क्लिक करेंगे तो मेरी फोटो होगी, आप उसमें लिस्ट निकालिए, जो सा भी चैप्टर चाहिए आप वहाँ पे देख सकते हैं। सीरीज वाइज लेक्चर लगे हुए हैं जो कि पढ़ने में आपको बहुत आसानी और बहुत मज़ेदार, अ, एक्सपीरियंस करवाएंगे, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा लेक्चर क्योंकि सब कुछ अरेंज है। So this is it, I hope you learn and enjoy the session. See you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। Thank you so much and bye bye.